भी गिव अप करने का सोच रहा है या जो भी थोड़ा अब अब थक रहा है कि अब नहीं बनाना, उसको एक मोटिवेशन मिलेगा। आ, मेरे को ये था कि मैं तीन साल करूँगी, फिर अगर नहीं हुआ तो मैं छोड़ दूँगी। पैसे के लिए कुछ भी नहीं करना है, जैसे आजकल लोग कुछ भी करते हैं। ए ने बताया, बी ने कहा, सी के साथ ऐसा हुआ, डी ने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की, इस तरीके की चीज़ें। या फिर किसी का नाम उठाया, किसी का फ़ोटो उठाया, किसी की इन्फॉर्मेशन उठाई, इस तरीके का कुछ मुझे करना नहीं था। ये देख, और ये पेमेंट बहुत प्रेसियस है because ये उस काम से आया है जिसको कोई काम नहीं समझता है। खाना तो रोज ही बनाना है, इसको कौन काम समझता है। नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। आ, मेरा firstpayment आ गया है तो मैं बहुत खुश हूँ और सोचा कि ये खुशी शेयर करनी चाहिए। वैसे तो जैसे गूगल पिन आते हैं तब भी लोग वीडियो बनाते हैं, बट मैंने नहीं बनाया था। और इस बार भी बनाने का मूड नहीं था, बट फिर लगा कि नहीं, आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं तो आप लोगों के साथ शेयर करना तो बनता ही है। और साथ में बहुत सारे ऐसे हैं जो मेरे ही टाइम पे थोड़ा आगे पीछे बहुत सारे यूट्यूबर्स ने शुरू किया है चैनल, स्पेशली मेरे ही कैटेगरी के, तो उनको भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि गिव अप नहीं करना है। बहुत सारी बातें हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, कैसे कैसे आपको लगता है कि अब छोड़ देना चाहिए, फिर कैसे आप अपने आप को मोटिवेट करिए, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मुझे ये लगा कि आ, मतलब उनको बहुत मदद मिलेगी इससे, और मोस्ट प्रोबेबली वो लोग देखेंगे भी और खुश भी होंगे, उतनी ही खुश होंगे जितनी खुश मैं हूँ, क्योंकि सबको एक उम्मीद बढ़ जाएगी कि आने वाला है बहुत जल्दी। मुझे भी लगता नहीं था। बाकी ये मेरा कितने नंबर का <laughs> चैनल है, इसके पहले मैंने कितना चैनल खोला था, क्या क्या स्ट्रगल्स हुए, बाकी चैनल्स का क्या हुआ, बहुत सारी चीज़ें हैं। वो सब ना मैं अगले वीडियो में शेयर करूंगी, जस्ट because कि जो भी नए यूट्यूबर्स हैं, जैसे मैं भी नई ही हूँ, अभी तो मेरे पाँच हज़ार भी सब्सक्राइबर नहीं है, बट स्टिल पेमेंट आ गया है। तो इसलिए मुझे ये था कि मैं शेयर करूंगी ताकि जो भी गिव अप करने का सोच रहा है या जो भी थोड़ा अब अब थक रहा है कि अब नहीं बनाना, उसको एक मोटिवेशन मिलेगा। तो ऐसा है कि मैं क्वालिफिकेशन वगैरह अपने बारे में बाकी चीज़ें मैं बताऊंगी, तब बताऊंगी जब कम से कम पाँच हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएं। बट मैं आपको ये बता सकती हूँ कि मैं हाउसवाइफ नहीं हूँ, मैं एक वर्किंग वुमेन हूँ और अच्छा मतलब सैलरी मेरी अच्छी है, जैसे रिप्यूटेड जॉब में होता है, और मेरी जॉब भी बहुत ही रिप्यूटेड है, स्पेशली वीमेंस के लिए तो बहुत ही मतलब लोग सोचते हैं कि ऐसा ही जॉब हो, तो ऐसा है। बट फिर भी मेरे अंदर एक कीड़ा था कुकिंग का, और ये अब से नहीं, ये बचपन से था।
और इसके पहले मैंने बहुत एक्सपेरिमेंट्स करे हैं कुकिंग में। तो लेकिन ना मुझे बचपन से ही जब यूट्यूब और ये सब तो छोड़ो, जब लैंडलाइन होता था तब की मैं बात कर रही हूँ तो उस टाइम से ही आ, मेरे खाने को ना सब लोग बड़ा पसंद करते थे और मैं काफ़ी अर्ली एज में खाना बनाने लग गई थी। बाद में तो हॉस्टल चली गई तो नहीं मौका मिला। और कहीं भी मैं रिलेशन में या कहीं भी जाती थी तो लोग बोलते थे कि प्रीति हम लोग प्रिपरेशन करते रहे हैं बट तुम खाना तुम बना दो। तो बनाती थी मैं, सबको अच्छा लगता था। तो मेरे को हमेशा एक रहता था। अभी भी मैं घर के लिए इवन देखो मैं जितनी भी रेसिपीज डालती हूँ वो मैं कभी स्पेशली रेसिपी के लिए शूट नहीं करती हूँ। मैं जो घर पे बनाती हूँ वही शूट करती हूँ और इवन मैं जितना बनाती हूँ उतना शूट भी नहीं कर पाती क्योंकि हमेशा मेरा मन नहीं होता है और मैं ऑफिस गोइंग वुमन हूँ तो हमेशा मैं कैमरा लेके प्रिपेयर भी नहीं रहती हूँ। तो ये तो हो गई थोड़ी बहुत मेरी बातें, बहुत एक्साइटेड हूँ, समझ नहीं आ रहा कहाँ से बोलूँ क्योंकि ना वैसे भी मैं कुकिंग ही करती हूँ, कैमरे पे नहीं आती, तो इसलिए थोड़ा सा हेजिटेट भी हो रहा है, बट फिर भी मैं शेयर करूँगी। तो ये सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन अभी आज के वीडियो में मैं ये बताना चाहती हूँ कि कितने दिन में मेरा Payment आया, ये वाला चैनल कैसे खुला और क्या क्या प्रॉब्लम्स हुई Payment आने में और कितनी Payment आई है लास्ट में वो भी बताऊंगी। और आप लोग तब तक अगर देख रहे हैं वीडियो को तो कमेंट करके बता सकते हैं कि अप्रॉक्स कितनी Payment आई होगी, मेरी firstpayment है। तो ऐसा है ना कि आ, मुझे चैनल खोलना था तो मैं बहुत दिनों से उस टाइम मैं ब्रेक पे थी, मतलब कोरोना के टाइम से लेके और अभी जब ये मैंने चैनल ओपन किया तब तक मैं ब्रेक पे थी, मैं जॉब नहीं कर रही थी उस टाइम। और इसलिए कि एक तो मेरा एक्सीडेंट हो गया था बहुत मेजर, तो मैं पैर से चल नहीं सकती थी। सेकेंडली मेरा सी सेक्शन बेबी हुआ था और घर में बहुत सारी ट्रेजेडी कोरोना के दौरान, तो मैं नहीं कर रही थी जॉब। तो मैं फ्री थी, लेकिन खाना तो बनाती ही थी रोज। तो मेरे को बहुत दिन से खोलना था, मेरे हस्बैंड भी सुन सुन के परेशान थे कि खोलना है, तो वो कहते थे करो जो आपको अच्छा लगे वो करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर हमने, तो मैं थोड़े थोड़े पैसे जोड़ रही थी, तो मेरे हस्बैंड रोज बोलते थे कि मैं एक फ़ोन अच्छा सा दे देता हूँ। मेरे पास फ़ोन था बट मुझे एक ठीक ठाक फ़ोन चाहिए था। तो उन्होंने बोला कि मैं दे देता हूँ। मैंने बोला नहीं, इस बार मैं जो भी करूँगी अपनी मेहनत से, अपने जोड़े हुए पैसे से और अप, मतलब खुद ही करूँगी, इसमें मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए, किसी भी तरीके का मदद नहीं चाहिए। इवन मैं ये वीडियो भी रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मैं दस बार मैं खुद ही देखती हूँ कि मैं सही एंगल में, मतलब एंगल वेंगल का तो पता नहीं, बट मेरा शकल आ रहा है कि नहीं वीडियो में, ये मैं ही देख रही हूँ, कोई नहीं है, बच्चे हैं बाहर टीवी देख रहे हैं। तो इस तरीके से था। तो मैंने ना फिर और पैसे काफ़ी दिन पहले जुड़ गए थे, बट मेरे हस्बैंड बोलते थे कि ले लो, मैं बोलती थी कि अभी पुराना फ़ोन तो काम कर रहा है, वो अभी भी काम करता है वैसे। तो फिर मैं मंगाई, मेरे हस्बैंड ने एक दिन जिद करके फ़ोन मंगा दिया।
मैंने कहा चलो ठीक है। और उन्होंने इसलिए फ़ोन नहीं मंगाया कि मुझे चैनल चलाना है, क्योंकि मैं थोड़ी सी ना जॉब वगैरह से हट गई थी तो मेरे हस्बैंड चाहते थे कि खुश रहे, ये करे, वो करे जो इसका मन है। तो फिर मैंने क्या किया कि फ़ोन आ गया, फ़ोन आ गया तो दस पंद्रह बीस दिनों तक मैंने कुछ भी नहीं किया। <laughs> तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि आप क्यों नहीं कर रहे हो? तो मैंने बोला कि ऐसा है कि चैनल क्रिएट करने का थोड़ा मैं भूल गई हूँ, पहले तो मैंने किया हुआ है बट अब मैं भूल गई हूँ। एक तरीके का बहाना था ये और मैं भूल भी गई थी एक्चुअली। तो मेरे हस्बैंड ने चैनल क्रिएट करके दे दिया। उन्हें आता नहीं है बहुत ज़्यादा, बट वो बहुत टेक्नोलॉजी फ्रेंडली है, कुछ नहीं आता फिर भी वो सब कुछ कर देते हैं। तो उन्होंने क्रिएट करके दे दिया। नाम इसका कुछ और रखा था पहले, तो चैनल क्रिएट करके दे दिया। फिर भी मैंने बहुत दिनों तक कोई वीडियो नहीं डाली। तो फिर हम लोग का ट्रिप था उस टाइम जाने का, एक साल पहले, उसकी एक आधा वीडियो मैंने अभी शेयर की है, आगे करूँगी। तो ट्रिप वगैरह पे जाते थे, लाइफस्टाइल अच्छी थी, मेरे हस्बैंड अच्छा पैसा कमाते हैं, मतलब ठीक है, काम चल जाता है प्रभु की कृपा से। <clears throat> तो फिर आ, हम लोग ट्रिप पे जा रहे थे, तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि क्यों नहीं बना रही हो, अब तो फ़ोन भी आ गया, अब तो चैनल भी क्रिएट हो गया। कभी कभी वो कहते थे जब मैं बहुत सोती रहती थी कि उठो कुछ करो कुछ करो। सो आ, मैंने बोला कि अरे हम लोग ट्रिप पे जाने वाले हैं ना, तो उस टाइम से मैं शूट करूँगी। तो उन्होंने बोला चलो ठीक है, ये भी देख लेते हैं। तो फिर हम लोग जब ट्रिप पे जाने लगे तो मैं थोड़ा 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 ऐसे रिकॉर्ड करने लगी। मुझे तब तो समझ में नहीं आता था कि कैमरा लॉन्गिट्यूडनल रखना है, वर्टिकल रखना है, कुछ समझ नहीं आता था। बट मैंने ऐसे मेमोरी के तौर पे फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक की थोड़ा बहुत। वैसे मैं जब भी कहीं घूमने जाती हूँ या खाने पीने की चीज़ें होती हैं तो मैं उसको इंजॉय करना चाहती हूँ, वीडियो नहीं बनाना चाहती। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा शूट किया मैंने। फिर मैं पूरा शूट भी कर ली, उधर से आ भी गई पूरे एक हफ्ते का ट्रिप करके, बट मैंने एक भी वीडियो नहीं डाला। तो मेरे हस्बैंड ने बोला डाल दो डाल दो। तो फिर मैंने बहुत दिनों तक <laughs> ये बोला ना कि अरे अभी तो मेरा कोई सब्सक्राइबर नहीं है, कुछ भी नहीं है, कौन देखेगा मेरे ट्रेवल को, किसको इंटरेस्ट है मुझमें। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, पहली बात तो ये है कि आप चैनल खोलो तो ये सोच के मत खोलो कि मतलब पैसे तो हर आदमी चाहता है, पैसे आए इट्स गुड, बट नहीं आए तो you are creating a memory. जैसे कि खाना ही है तो अगर आप दुनिया में नहीं रहोगे, जैसे मेरी मम्मी नहीं है, मेरे हस्बैंड की मम्मी अब अब नहीं है, तो उनके हाथ का खाना खाने का मन करेगा तो बच्चे बना लेंगे, खा लेंगे, कम से कम तुम्हारा वीडियो देख के याद करेंगे तुम कितना अच्छा खाना बनाती थी। बहुत सारी चीज़ें बहुत मोटिवेट करते हैं वो मुझे। तो इस तरीके से करके हुआ, बट मुझे समझ नहीं आता था ना एडिट करने ना कुछ करने। एक मेरा वीडियो है अभी भी, उसमें पीछे की सारी आवाज़ें आती हैं और वॉइस ओवर भी है। तो ऐसे कर करके फिर फाइनली मैंने ना छोटे वाले बेटे का एडमिशन कराया उन्नीस जुलाई को।
तो उस दिन मैं ऐसे ही उसका वीडियो शूट की और तुरंत बिना एडिट किए लाइव जैसे था वैसे ही। और उसके बाद बेटे को भेजी तो बहुत एनजाइटी सा हो रहा था कि पहले दिन स्कूल गया है तो करके फिर मैं पीछे मंदिर है, वहाँ चली गई तो वही सब मैंने शूट किया और एज it is दिखा दिया। मतलब एक वीडियो डल गया। फ़र्स्ट वीडियो जो जो डला वो उन्नीस जुलाई को डला। डेट मुझे इसलिए याद है कि मैंने उसका डेट हटाया ही नहीं, ताकि ना मुझे याद रहे कि मैंने पहला वीडियो कब डाला है। तो ऐसा करके डाल दिया। फिर बहुत दिनों तक वीडियो नहीं डाला, पंद्रह बीस दिन। फिर ऐसे कुछ कुछ बना के मैंने एक पहला वीडियो बनाया, लौकी की सब्ज़ी। बनी तो सही, लेकिन बहुत अच्छे से मेरे को खाना तो अच्छा बना था, बट वीडियो अच्छा नहीं बना। मैंने कहा कोई बात नहीं। फिर मैंने उसको डाला, ऐसे कर करके मैं धीरे धीरे डालती रही। फिर थोड़े दिन डाली थी, तब तक गाँव जाने का ट्रिप बन गया। तो गाँव जाना होता है तो बहुत शॉपिंग करनी होती है। तो मैं बहुत दिनों तक शॉपिंग में, जाने में, आने में, फिर टायर्डनेस में बिज़ी हो गई, एक डेढ़ महीने वीडियो नहीं डाले। बट उसके पहले ना मैंने एक वीडियो डाल दिया था, मेरे पास्ता मैंने बनाया था वो, और आने के बाद लगा कि छोड़ो अब ये सब मेरे बस का नहीं है, तो पास्ता का। बट तो मैंने देखा ना कि सडनली मेरे पास्ता के ना व्यूज़ बढ़ने लगे, रोज़ 200-300 व्यूज़ आने लगे उस एक सिंगल वीडियो पे। वीडियो भी बहुत कम डला था उस पर, तो फिर थोड़ा सा मोटिवेशन मिला। फिर देखिए कि हज़ारों में होने लग गया। फिर मैं बड़ा खुश हुई, फिर एक मोटिवेशन आया, खाना तो बनाती ही रोज़, तो फिर मैं जो भी बनाती थी, जैसे भी बनाती थी, और आप लोग देखते ही हैं कैसा बनाती हूँ, तो मैं वैसे ही डालने लग गई। फिर मेरी इसमें एक ये भी बात है कि मेरी छोटी सिस्टर है, वैसे तो वो बाई प्रोफेशन प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी में, बट वो मुझे बहुत मोटिवेट करती थी कि नहीं दीदी करो ना, कुछ करो, डू समथिंग डू समथिंग. मैंने कहा चलो ठीक है। तो वो भी, तो फिर उसने मेरे को बोला कि दीदी गैस चूल्हा भेज दें, अच्छा नहीं दिखता है। मैंने बोला डजेंट मैटर, अच्छा नहीं दिखता है तो। तो उसने बहुत इंसिस्ट किया कि दीदी प्लीज़ ऑर्डर कर दें। मैंने बोला कि नहीं करना है, क्योंकि एक तो यूट्यूब से मुझे एक रुपये आ नहीं रहे हैं और पता नहीं भविष्य में भी आएंगे कि नहीं आएंगे, तो इसलिए इसमें हमें एक रुपये नहीं लगाना। जो चूल्हा है मेरा एकदम बढ़िया चल रहा है। पहले मेरे पास था ऑटोमेटिक चूल्हा था, बट जब भी कोई रिपेयर करने या क्लीन करने आता था तो यही बोलता था कि it's very dangerous, basic चूल्हा सबसे बढ़िया होता है। तो फिर मैंने बेसिक ही ले लिया। तो ऐसे करके शुरू कर दिया मैंने डालना। बट वो जब भी मैं डीमोटिवेट होती थी, हफ्ते दस दिन नहीं डालती थी ना, तो मेरा एक वो जो <laughs> पास्ता वाला रेसिपी था उसका मैं लिंक दे दूंगी इसमें, तो वो चल रहा था। बट मैंने इस बार ये सोचा था ना कि देखो पीछे भी मैंने कई चैनल खोले हैं, उसके बारे में कभी और बात करूंगी, तो मुझे लगता था ना कि नहीं हो पाएगा, मतलब इस बार ये विश्वास था कि मोनेटाइज होगा, but within year payment receive हो जाएगा, ये मुझे आइडिया नहीं था। तो मैंने हस्बैंड से बोला था कि देखो कोई भी काम करते हैं तो दो तीन साल तो लगता है उसको पॉलिश होने में, तो मैं इस बार ना तीन साल कम से कम करूंगी, वीडियो डालूँगी। और तीन साल में अगर मोनेटाइज हो गया, सिर्फ़ मोनेटाइज होने की बात थी, Payment आने की भी नहीं, तो ठीक है। देखो Payment ये नहीं कह सकते कि प्राइमरी है फॉर मी, बट ये भी नहीं कह सकते कि सेकेंडरी है, क्योंकि देखो किसी भी चीज़ का रिवार्ड मिलता है, मोटिवेशन मिलता है तो बड़ा अच्छा लगता है। तो आ, मेरे को ये था कि मैं तीन साल करूँगी, फिर अगर नहीं हुआ तो मैं छोड़ दूँगी। फिर ऐसे कर करके फिर धीरे धीरे मेरी एक ना आ, मैंने घी निकालने का वीडियो डाला तो उस पर ट्वेंटी टू थाउजेंड चले गए व्यूज़, तो वहाँ से थोड़ा मोटिवेशन आया। फिर बीच में बहुत सारे वीडियोज़ डालते रहे, नहीं आया। फिर ऐसे कुछ भी पंद्रह हज़ार, सत्रह हज़ार, अरे हज़ार नहीं, सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ ऐसे आया कुछ पे। फिर मैंने एक वीडियो डाला फ़िश करी का, तो वो मेरा उस पर ट्वेल्व थाउजेंड चला गया। तो एक मोटिवेशन हुआ कि मतलब जा सकता है, ऐसा नहीं है कि जिसका चल रहा है उसी का चलेगा। और सच बता रही हूँ, मेरे पूरे खानदान में, जानने वाले में, दूर दूर तक कोई यूट्यूब नहीं जानता। इवन मेरा भाई इस जमाने का है, उसको सब्सक्राइब करना भी नहीं आता। <laughs> तो मतलब ऐसे था। फिर हमने कहा कि अच्छा, और बस मेरी जो छोटी बहन थी ना, वो हर वीडियो पे कमेंट करती थी, तो मोटिवेशन मिलता था। और फिर मेरी भाभी ने भी देखना शुरू किया, भाभी भी देखने लगी। ये दो लोग कमेंट करते थे ज़रूर, आज भी करते हैं, और लाइक। तो ऐसे धीरे धीरे वीडियो चलने लग गया। फिर सडनली एक बार मैंने देखा जो मेरा पास्ता वाला वीडियो था उस पर चार लाख मतलब व्यूज़ हो गए कंप्लीट। तो जैसे व्यूज चार लाख कंप्लीट हुए तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया, मतलब फोर थाउजेंड आवर्स उससे कंप्लीट हो गए और सब्सक्राइबर थोड़े से रह गए, दो चार दस। फिर मैं शॉर्ट्स वगैरह डालने लग गई कुकिंग से ही रिलेटेड। तो क्योंकि मेरा ये था ना कि देखो चैनल बनाना है, वीडियो बनाना है, बट पैसे के लिए कुछ भी नहीं करना है, जैसे आजकल लोग कुछ भी करते हैं। ए ने बताया, बी ने कहा, सी के साथ ऐसा हुआ, डी ने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की, इस तरीके की चीज़ें, या फिर किसी का नाम उठाया, किसी का फ़ोटो उठाया, किसी की इन्फॉर्मेशन उठाई, इस तरीके का कुछ मुझे करना नहीं था। मुझे सिर्फ और सिर्फ खाना बनाना था, क्योंकि मैं अच्छा बनाती हूँ, सबको पसंद आता है, और स्पेशली इसीलिए भी कि मेरे बहुत हेल्थ इश्यूज रहते थे बीच में, तो लगता था शायद मैं बचूंगी नहीं। <laughs> इसीलिए मेरे हस्बैंड बहुत मोटिवेट करते थे कि बिजी हो जाएगी तो अच्छा फील होगा इसको। तो मुझे लगता था कि मैं दुनिया में नहीं रहूँगी तो कम से कम मेरे बच्चे मेरे हाथ का खाना देख के बना के खा सकेंगे। तो ऐसे इस तरीके से ये जर्नी शुरू हुई। बट जैसे चार लाख पहुंचा उस पर व्यूज़, तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया, सब कुछ कंप्लीट हो गया। थोड़े से जो सब्सक्राइबर बचे थे वो भी शॉर्ट्स वगैरह से कंप्लीट हो गए। अब मोनेटाइज तो हो गया, बट मुझे उसके आगे का कुछ प्रोसेस पता नहीं था। फिर काफ़ी दिन ऐसे ही रहा, क्योंकि मैं अब तब तक मैं दूसरा जॉब शुरू कर चुकी थी, जो मैं पहले करती थी वही जॉब फिर से मैं करने लगी। तो अब टाइम उतना नहीं मिल पाता था।
तो फिर इस तरीके से करके मैं सोचने लगी कि आ, कैसे होगा। तो फिर मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे, मैं थोड़ी, मेरे हाथ ना थोड़े तंग है टेक्नोलॉजी में, बहुत समझ नहीं आता। तो इस तरीके से तो फिर मेरी बहन ने मोटिवेट किया, दीदी you can do it, अगर तुम वीडियो चैनल क्रिएट कर सकती हो, तुम एडिट कर सकती हो, तो फिर कुछ भी कर सकती हो। मैंने कहा चलो ठीक है। फिर मैंने बहुत सारे जो टेक वाले चैनल्स हैं वहाँ पे देखा कि कैसे कैसे मोनेटाइजेशन ऑन करना है। फिर मुझे पता चला, तो मैंने वो छोड़ दिया ऐसे ही कुछ दिनों तक। फिर ना यूट्यूब ने बंद ही कर दिया मेरा वो पेमेंट दिखाना कि कितने पेमेंट बने हैं, क्योंकि यूट्यूब का स्ट्रिक्ट था कि भाई छः महीने हो गए मोनेटाइज हुए और आपने अब तक ना तो फॉर्म जो भरा जाता है ना उसके बारे में कभी डिस्कस करेंगे, जो टैक्स का फॉर्म भरा जाता है, फिर गूगल एडसेंस से कनेक्ट करना होता है। तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे गूगल एडसेंस क्रिएट करने और कनेक्ट करने में हुई। बट मैंने देख देख के देख देख के किया, कैसे हो गया मुझे पता नहीं। <laughs> बाद में मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मुझे दोबारा खोल के देखना हुआ तो मैं कैसे देखूंगी, बट हो गया। I don't know why, how, I don't know how, but हो गया। तो थोड़ी खुशी मिली। फिर बाद में जो टैक्स फॉर्म भरना था, सिंगापुर टैक्स फॉर्म और ये सब, तो वो भी मैंने ऐसे वीडियो देख देख के एक फ़ोन में, पुराने वाले फ़ोन में मैंने वीडियो चलाया और एक एक स्टेप फॉलो करके और वो भी कर लिया, सब हो गया। तो अब ये था कि पेमेंट बन रहा है, पेमेंट तो बहुत कम बनता था। कभी शुरू में तो नाइन्टी पैसे, एटी पैसे पर डे बन रहे थे, पैसे नहीं मतलब पॉइंट एट ज़ीरो डॉलर ऐसे। लेकिन फिर बाद में बहुत कम बनने लगे, जैसे ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो, मतलब जैसे हम लोग एक रुपये में तीस पैसे बोलते हैं ना, वैसे एक डॉलर में ऐसे बन रहे थे। तो फिर बड़ा लगा कि बाप रे, it's a very long process. <laughs> मेरे दूसरे जॉब से तो हर महीने इतनी अच्छी सैलरी आ जाती है, इससे तो लगता है। बट इसका मेरा अलग पर्सपेक्टिव था कि इस पैसे को मैं डिफरेंटली यूज़ करना चाहती थी, क्योंकि मेरी सारी सुख सुविधा की चीज़ें मेरे हस्बैंड अफोर्ड करते हैं और मेरा ऐसा नहीं था। बट ये था कि इसमें मुझे दान पुण्य करना हो, पूजा पाठ करना हो, या मेरी मॉम डैड को कुछ गिफ्ट करना हो, जबकि मेरे हस्बैंड हमेशा बोलते हैं कि तुम्हारे मॉम डैड, मेरे भी तो मॉम डैड वही हैं और मेरे तो मॉम डैड है भी नहीं। तो और बहुत वो कभी मना नहीं करते हैं कि किन्हीं चीज़ों के लिए, specially related with money. But फिर भी मुझे लगता था कि नहीं आ, मुझे करना चाहिए। तो और खुशी मिलती है जब डॉलर बनने लगते हैं। तो ऐसे कर करके मैंने वेट किया और हो गया अप्रॉक्स, मतलब एक साल में ही मेरा, जैसे उन्नीस जुलाई को मैंने चैनल ओपन किया था, तो अगस्त, उन्नीस जुलाई अगस्त, हाँ अगस्त में मेरा पेमेंट चला गया गूगल एडसेंस में। अब गूगल एडसेंस में तो पेमेंट चला गया, बट आया नहीं मेरे को, जैसे अकाउंट वगैरह मैंने ऐड कर दिया था, बट मुझे ना यकीन नहीं था कि पता नहीं सही से हुआ है कि नहीं, क्योंकि मैं जो स्विफ्ट कोड होता है ना, वो भी मेरे हस्बैंड ने मुझे ऑनलाइन सर्च करके दे दिया था और मैंने वैसे डाल दिया था। मुझे एग्जैक्टली पता नहीं था क्योंकि बैंक थोड़ा दूर था।
तो सब डाल दिया था तो इधर से तो Payment हट गया, दूसरा Payment बनने लगा, बट अकाउंट में आया नहीं तो फिर मुझे लगा Payment गया कहाँ। फिर वीडियो मैंने देखा दूसरे यूट्यूबर्स जो टेक्निकल बनाते हैं तो फिर पता चला कि पहले गूगल एडसेंस में जाएगा और फिर वहाँ से आपके खाते में आएगा, अकाउंट में। तो फिर मैंने बहुत मुश्किल से ढूंढा कि कैसे गूगल एडसेंस बनाया है, कौन से नाम से बनाया है, बहुत मुश्किल से। तो वो भी बाई चांस ही मिल गया, बहुत पूरा दिन लगा बट मिल गया। तो मिल गया तो मैंने देखा हाँ वहाँ Payment दिखा रहा है। फिर कुछ दिनों बाद मेरे को आया मैसेज कि आ, हो गया मतलब Payment आपका रिलीज़ कर दिया गया है। तो Payment रिलीज़ कर दिया गया। अब मैं बार बार अकाउंट देखूँ, अकाउंट में पैसे ही नहीं आए। तो मैंने सोचा कि, और मैं ध्यान से देखे नहीं थी, फिर मैंने खोल के देखा तो ये हुआ कि चार पाँच दिन में आ जाएगा, फाइव वर्किंग डेज में। तो मैंने देखा नहीं आया, फिर मुझे लगा अब क्या होगा। फिर मैंने जो टेक्निकल वाले भैया लोग हैं, बहुत मदद होती है उनके वीडियो से, तो उनको देखा मैंने। तो ये था कि आप ना फिफ्टीन डेज लग जाते हैं, दस से पंद्रह दिन तो आप बिल्कुल ही मत सोचो। और अगर आपका firstpayment है तो एक महीने भी लग सकते हैं और बिल्कुल स्ट्रेस्ड आउट होने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद अगर Payment नहीं आता है तो आप चेक करो स्विफ्ट कोड सही है कि नहीं, अकाउंट नंबर सही है कि नहीं, और सब कुछ परफेक्ट है तो आप जाओ अपने जो भी बेस ब्रांच है वहाँ पे, और वहाँ पर जा कर के आप बात करोगे, मैनेजर will sort out. तो मैंने कहा चलो, बट ना अभी हम शिफ्ट हो गए हैं मतलब दूसरी जगह, मतलब दिल्ली में तब रहते थे, प्रॉपर दिल्ली में, अभी भी दिल्ली में ही है बट एनसीआर में है। तो अब वो बैंक का थोड़ा दूर है, तो मुझे ये था, और मुझे ट्रैवल से बहुत इश्यू है, तो मुझे ये था कि भाई अब लगता नहीं <laughs> आएगा Payment. और इस चक्कर में ना, बैंक जाने के चक्कर में मेरे पाँच छः ऐसे अकाउंट्स हैं बिफोर मैरिज से लेके और बाद तक का, जिसमें आठ हज़ार दस हज़ार पैसे हैं। मैंने आ, उसका जो पासबुक है वो भी गुम कर दिया, अकाउंट नंबर भी याद नहीं और पैसे वहीं पड़े हुए हैं, मैं निकाल नहीं सकती। तो लगा इस बार भी यही होने वाला है मेरे साथ, क्योंकि सब बोल रहे थे कि जाना पड़ा, यहाँ जाना पड़ा, वहाँ जाना पड़ा। तो मैंने ना अपने हस्बैंड को बोला कि अ, अगर एक महीने तक नहीं आएगा तो आप बात कर लोगे ज़रा, क्योंकि ना जिस बैंक में मेरा अकाउंट है उसका मैनेजर वगैरह कोई इनको जानता है, वो प्रॉपर कॉल वगैरह पे ही बात हो जाती। तो उन्होंने बोला कि अरे मैं बात कर लूँगा और अगर नहीं हो पाएगा फ़ोन पे शॉर्ट आउट तो मैं खुद लेके चलूँगा आपको। तो मैंने बोला कि सर <laughs> मतलब इतने, मतलब देखो मेरे हस्बैंड के हिसाब से तो ये मनी कुछ भी नहीं है इतना। तो मैंने बोला इतने पैसे के लिए? तो बोले बात पैसे की नहीं है प्रीति, सौ रुपये भी हो लेकिन तुम खुश हो तो ये मैटर करता है, तो मैं चलूँगा ना, बिल्कुल चलूँगा, बिल्कुल टेंशन मत लो। मैंने कहा चलो ठीक है। लेकिन ना मन ही मन में था कि ये तो लेके जाएंगे, मैं कैसे जाऊंगी। <laughs> फिर मैंने ना हनुमान जी से प्रार्थना किया कि हनुमान जी मैं नहीं जानती, अब पैसे भेजना है खाते में तो भेज दो, नहीं भेजना है तो मैं नहीं जानती, बट मैं नहीं आ रही, मैं बैंक वैंक नहीं जाऊंगी, आपको भेजना है तो भेज देना, नहीं भेजना है तो मुझे नहीं पता। हाँ क्योंकि ये मुझे पता था कि अगर नहीं रिलीज़ होगा अकाउंट में तो वापस गूगल एडसेंस में चला जाएगा। मुझे ये था रिटर्न चला जाएगा, कोई बात नहीं, पड़ा रहेगा, जब ज़रूरत होगा तब चले जाएँगे बैंक निकाल लेंगे, बट मैं अभी नहीं जा रही। तो सिर्फ़ पाँच छः दिन ही मैंने वेट किया और हनुमान जी की कृपा से मुझे ना बैंक जाना पड़ा, ना कुछ भी नहीं करना पड़ा। इवन स्विफ्ट कोड भी मैंने ऑनलाइन हस्बैंड ने ढूंढ के दिया था, वही डाला था और Payment आ गया। तो उस दिन भी फिर मैसेज आया, तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि ज़रा चेक करिए अगर मेरा अकाउंट पैसे आए हैं। तो उन्होंने बोला कि हाँ आए हैं, देख के उन्होंने बताया कि आ गए हैं। तो बहुत खुशी मिली। खुशी इसलिए मिली कि ये मेरा वो स्किल है जिसको ना ज़्यादातर लोग स्किल नहीं समझते हैं। और अब तो फिर भी एक रिकग्निशन, एक आइडेंटिटी है कुकिंग का भी, बट एक टाइम था कि कुछ नहीं करोगे तो खाना ही बनाना है। तो मैं बहुत कुछ करती हूँ, बताऊंगी कभी कि मैं क्या जॉब करती हूँ और मैं कितनी एजुकेटेड हूँ, बट फिर भी ना कुकिंग मेरा पैशन है। तो मेरे हस्बैंड कहे कि चलो, तो फिर मैंने अपनी माँ को फ़ोन किया। मेरी माँ बहुत खुश हुई कि चलो बेटा अच्छा है, खुशी है तुम्हारे खाना बनाने की स्किल से तुम्हें पैसे मिले हैं। फिर मैंने खुशी खुशी में अपने माँ को इक्कीस सौ रुपये ट्रांसफ़र किए। तो माँ ने बोला कि अरे बेटा इसकी क्या ज़रूरत थी? मैंने बोला मामा तुम ही से तो सीखा है खाना बनाना। तो माँ ने बोला सब कुछ मेरे से ही सीखा है। मैंने बोला ये बात भी ठीक है, लेकिन माँ मैं करना चाहती हूँ। तो मामा ने कहा अच्छा चलो ठीक है। तो ऐसे करके और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हुई, शेयर करेंगे आगे और वीडियोज़ में। तो अल्टीमेटली मुझे ना तो चैनल क्रिएट करने में कोई प्रॉब्लम हुई, ना तो स्विफ्ट कोड के को लेके कोई प्रॉब्लम हुई, ना तो मुझे बैंक एक बार भी जाना पड़ा, ना कहीं कोई मेल, ईमेल या फिर कोई आइडेंटिटी, एनीथिंग कुछ भी नहीं करना पड़ा। हनुमान जी की कृपा से सब अपने आप ही हो गया। सिर्फ मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी गूगल एडसेंस को कनेक्ट करने में, मतलब कैसे क्रिएट करना है और फिर एसोसिएट करना है, उसमें मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई थी। और उसके बाद का तो काम हो गया था। उसके बाद का मुझे इतना अच्छा वीडियो मिल गया था एक भैया का, बाद में मैं कभी बताऊंगी कि मुझे मतलब कैसे अकाउंट ऐड करना है, कैसे जो भी टैक्स फॉर्म है वो भरना है, कैसे वेरिफिकेशन करना है, तो सब हो गया था आसानी से। तो कहने का मतलब ये है कि जहाँ मैंने ये सोच के चैनल बनाया था कि भाई तीन साल तो मैं देखूंगी मोनेटाइज हो रहा है कि नहीं, बट एक साल के अंदर ही मेरा, जैसे जुलाई में मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो मतलब 19 जुलाई, मतलब आखिरी ही है जुलाई का, उसमें मैंने पहला वीडियो डाला था। और इस साल अगस्त में मेरा Payment मतलब गूगल में चला गया था और सितंबर में मुझे Receive हो गया।
अब रही बात कि कितना Receive हुआ, तो इतना Receive हुआ जितने में आप एक और ठीक ठाक रेंज का, मतलब ठीक ठीक स्मार्टफोन ले सकते हैं। आ, ऐसे थाउजेंड्स में नहीं बता सकते क्योंकि आ, शायद रिस्ट्रिक्शंस है, I don't know actually. तो ये है। और जिस वीडियो <laughs> जिस वीडियो से मेरा Payment आया उस वीडियो के बारे में कभी बताएंगे हम। तो ये है आज का हमारा इमोशंस जो मैं शेयर करना चाहती थी आप सबके साथ। तो ये है। तो अगर आप लोगों को समझ में आया होगा तो मुझे बताइएगा कमेंट करके कि कितना Payment आया होगा मेरा, तो मैं वहाँ येस नो में आंसर कर सकती हूँ, ऐसे ऑन कैमरा नहीं बोल सकती। बट अच्छा Payment आया है, मैं एक बार और दिखाती हूँ। ये देखो, ये देखो। और ये Payment बहुत प्रेशियस है because ये उस काम से आया है जिसको कोई काम नहीं समझता है। खाना तो रोज ही बनाना है, इसको कौन काम समझता है। तो ये वाला सीन है, तो मैं बहुत खुश हूँ। और लास्ट में जितने भी नए यूट्यूबर्स हैं उनको मैं यही बताना चाहती हूँ, चाहे आ, वैसे तो स्पेशली कुकिंग से रिलेटेड, बट जो भी हो, जिस भी कैटेगरी में आप काम कर रहे हैं, don't give up, continuity maintain करिए। और जब भी आपको नेगेटिविटी फील हो, लगे इससे कुछ नहीं आ रहा, तो आप ये सोचना कि हम बुढ़ापे में बैठ के और अपना वीडियो खुद ही देखेंगे जब हमारे पास टाइम होगा, तो जब हम रिटायर हो जाएंगे जॉब से, और फिर उस टाइम हम देखेंगे कि हम इस एज में कैसे दिखते थे, कैसे बातें करते थे, बहुत सारी चीज़ें। तो ऐसे आप मोटिवेटेड रहेंगे, डिप्रेस फील नहीं करेंगे और बहुत जल्दी आपका भी चैनल मोनेटाइज होगा जिसका नहीं हुआ है। और अब तो मेरे सेकंड Payment भी मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट मंथ में आ जाए, तो मैं वो भी शेयर करूँगी कि वो कितने दिन में आ रहा है और कितना आ रहा है। तो आप सबको सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.